नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। KK Pathak ने स्कूलों के ब्यौरा को लेकर लिखा सभी जिलाधिकारियों को पत्र। जाति गणना पर बिहार सरकार को कोर्ट ने जारी किया notice. Jitiya व्रत आज, ये महिलाएं करेंगी कल। Bihar Police सिपाही भर्ती Paper leak मामले में हुआ नया खुलासा। बूढ़ी गंडक के कटाव से मिला विशेष किस्म का कुआं। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। KK Pathak ने स्कूलों के ब्यौरा को लेकर लिखा सभी जिलाधिकारियों को पत्र। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा स्कूल के कमरों व भवनों के निर्माण कार्य में तेजी लाई जा सके, इसको लेकर विभाग की ओर से राज्य के सभी जिलाधिकारियों को पत्र लिख स्कूलों का ब्यौरा तलब किया है, जिसमें विद्यालय का नाम, कमरों की संख्या, छात्रों व शिक्षकों की संख्या, स्कूल के प्रखंड की जानकारी, विद्यालय कब से अन्य स्कूल में चल रहा है, सभी तरह की जानकारी शामिल होगी। बता दें कि इसको लेकर विभाग की ओर से जिला अधिकारियों को यह सख्त हिदायत दी गई है कि वह बिना देरी किए स्कूलों को लेकर सारी जानकारी विभाग को दे दें। मालूम हो कि पत्र में यह जानकारी दी गई है कि विद्यालयों की आधारभूत संरचना व फर्नीचर आदि के इंतजाम के लिए जिला शिक्षा कार्यालय के अधीन 50 लाख रुपए तक की योजनाओं का अनुमोदन, निविदा प्रक्रिया व क्रियान्वयन की देखरेख के लिए एक अभियंत्रण कोषांग काम करेगा। जाति गणना पर बिहार सरकार को कोर्ट ने जारी किया notice. आज बिहार में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जातीय गणना से जुड़े मामले पर सुनवाई करते हुए बिहार सरकार को एक notice जारी किया गया है और उस notice का जवाब देने के लिए कोर्ट की ओर से बिहार सरकार को चार सप्ताह का समय दिया गया है। वहीं इसके अलावा कोर्ट की ओर से याचिकाकर्ता को यह भी कहा गया है कि वह किसी भी सरकार को नीति बनाने से नहीं रोक सकते। ऐसे में बिहार सरकार की ओर से जो जाति गणना करवाई गई है उसे गोपनीय जरूर रखा जाए। बता दें कि अब इस मामले पर अगली सुनवाई जनवरी दो हजार चौबीस में होगी। मालूम हो कि बिहार सरकार की ओर से जाति गणना का सर्वे का रिपोर्ट बीते दो अक्टूबर को जारी किया गया था, जिसके बाद अगले दिन यानी कि तीन अक्टूबर को याचिकाकर्ता की ओर से इस मामले पर कोर्ट को सुनवाई करने की अपील की थी। Jiutiya व्रत आज, ये महिलाएं करेंगी कल। बीते दिन गुरुवार को कई महिलाओं के द्वारा जीवित पुत्रिका व्रत यानी कि जितिया के लिए नहाय खाए संपन्न कर आज जितिया का व्रत रखा गया है। वहीं अब ये सभी महिलाएं कल यानी कि सात अक्टूबर को सुबह दस बत्तीस बजे के बाद व्रत का पारण करेंगी। हालांकि कई महिलाएं ऐसी भी हैं जो उदया तिथि को मानती हैं। ऐसे में ये महिलाएं कल यानी कि सात अक्टूबर को जितिया पर्व रखेंगी। बता दें कि हिंदू पंचांग के अनुसार जितिया व्रत की तारीख को तय करने के कुछ नियम हैं, जिसके आधार पर जितिया व्रत अश्विन कृष्ण अष्टमी तिथि को रखा जाता है। ऐसे में इस बार अश्विन कृष्ण अष्टमी तिथि छह अक्टूबर को सुबह छह चौंतीस बजे से लेकर सात अक्टूबर को सुबह आठ आठ बजे तक है। वहीं उदया तिथि के आधार पर अष्टमी सात अक्टूबर को है, लेकिन जितिया व्रत उस दिन नहीं रखा जाएगा। ऐसे में जितिया व्रत कई महिलाओं के द्वारा आज रखा गया है।
Bihar Police सिपाही भर्ती Paper leak मामले में हुआ नया खुलासा। एक अगस्त को आयोजित हुई बिहार सिपाही भर्ती परीक्षा Paper leak मामले में एक नया खुलासा हुआ है। दरअसल इस मामले में गिरफ्तार कर जेल भेजे गए सिपाही कमलेश कुमार के फोन से दो संदिग्ध नंबर मिले हैं, जो गया और नवादा के हैं। नंबरों से सिपाही कमलेश कुमार ने परीक्षा के पंद्रह दिनों पहले संपर्क किया था और इन नंबर से ही परीक्षा शुरू होने से डेढ़ घंटे पहले आंसर की भेजी गई थी। वहीं कंकड़बाग थाना पुलिस के द्वारा अब तक की गई जांच में यह जानकारी सामने आई है कि पटना तक आंसर की चेन के माध्यम से पहुंचा है, जिनमें गया, नवादा और दरभंगा जिलों के चेन सामने आए हैं। पुलिस का मानना है कि सामने आए संदिग्ध नंबर सॉल्वर गिरोह के चेन का हिस्सा हो सकते हैं। फिलहाल इन दोनों नंबर की तकनीकी जांच की जा रही है ताकि अन्य लोगों की पहचान हो सके। सचिवालय पहुंचे सीएम नीतीश, सरकारी कार्यों का लिया जायजा। आज यानी कि 6 अक्टूबर को एक बार फिर से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सचिवालय पहुंचे, जहां उन्होंने अपने केबिन में अधिकारियों से फीडबैक लिया और इसके साथ ही नीतीश कुमार ने सचिवालय में मंत्रियों के लिए बनाए गए केबिन में भी जाकर मंत्री और उनके विभाग से जुड़े अधिकारी के बारे में जानकारी ली। वहीं मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार सीएम नीतीश सचिवालय पहुंचने के बाद वहां के अधिकारियों के साथ बैठक कर सरकारी कामकाज का जायजा लिए और साथ ही अधिकारियों को सरकारी योजनाओं को जन जन तक पहुंचाने का टास्क भी दिया। इसके अलावा सीएम नीतीश ने साफ सफाई का भी जायजा लिया। इस दौरान सीएम नीतीश के साथ कई अधिकारी मौजूद रहे। बूढ़ी गंडक के कटाव से मिला विशेष किस्म का कुआं। मधुबन प्रखंड की रूपनी पंचायत के नन्हकार गांव स्थित बूढ़ी गंडक नदी में पानी घटने के साथ हुए कटाव के बाद एक कुआं नुमा आकृति बाहर निकलकर सामने आया है, जिसका ईंट की लंबाई करीब दो फुट व चौड़ाई चार इंच के करीब है। बता दें कि नदी की तरफ से उसका केवल एक हिस्सा दिखाई दे रहा है। इस कुआं नुमा आकार को लेकर ग्रामीणों का कहना है कि यह कोई ऐतिहासिक स्थान है। हालांकि यह पुरातत्व सर्वेक्षण के बाद ही स्पष्ट किया जा सकता है। इस बारे में एसडीओ नलन प्रताप राणा के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इसकी सूचना जिलाधिकारी को दी जाएगी और पुरातत्व विभाग के द्वारा जांच किए जाने के बाद ही यह स्पष्ट होगा कि कुआं नुमा आकृति किस कालखंड का है। सत्ताईस साल से सैलरी उठा रहे फर्जी शिक्षक का केवाईसी वेरिफिकेशन ने खोला पोल। हमें कई बार फर्जी शिक्षकों को लेकर खबर सुनने को मिलती रहती है। बता दें कि ताजा मामला बांका के बाराहाट प्रखंड में स्थित प्रोन्नत मध्य विद्यालय नगरी जानू किता का है, जहां एक फर्जी शिक्षक बीते 27 सालों से नौकरी कर वेतन उठाने का काम कर रहा था। लेकिन यह मामला तब सामने आया जब भारतीय स्टेट बैंक के शाखा की केवाईसी सत्यापन करवाया गया। दरअसल यह फर्जी शिक्षक झारखंड पुलिस में इंस्पेक्टर मनोज कुमार की जगह नौकरी कर रहा है और इस फर्जी शिक्षक की पहचान मनोज कुमार के रूप में की गई है। ऐसे में अब इस फर्जी शिक्षक के खिलाफ मोहनपुर थाना में केस दर्ज कर लिया गया है और इस मामले को लेकर इंस्पेक्टर मनोज, जो बिहार झारखंड बंटवारे के दौरान BPSC शिक्षक बहाली परीक्षा में सफल होने के बाद देवघर चले गए थे, उनका कहना है कि गोड्डा निवासी मनोज कुमार फर्जी तरीके से उनके नाम पर शिक्षक की नौकरी कर रहा था। इंस्पेक्टर मनोज का कहना है कि बैंक केवाईसी के विवरण में सारी जानकारी उनकी थी, बस हस्ताक्षर और फोटो उनके नहीं थे, जिस वजह से यह मामला सामने आया।
पीपीयू में रिक्त 2200 सीटों पर स्पॉट राउंड नामांकन कल से। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जिन्होंने अब तक किसी कॉलेज में स्नातक या पीजी करने के लिए नामांकन नहीं लिया है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय में स्नातक और पीजी व्यवसायिक कोर्स में बची हुई कुल 2200 सीटों पर स्पॉट राउंड के तहत कल नामांकन लिया जाएगा। ऐसे में छात्र 7 से 9 अक्टूबर को ऑफर लेटर डाउनलोड कर सकते हैं और फिर 9 अक्टूबर को 2 बजे दोपहर तक कॉलेज में ऑफर लेटर जमा कराएंगे। बता दें कि 8 अक्टूबर को रविवार होने के कारण दाखिला नहीं लिया जाएगा। मालूम हो कि यूजी वोकेशनल कोर्स में 1500 सीटें खाली हैं, तो वहीं पीजी कोर्स में करीब 700 सीट खाली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डीन प्रोफेसर ए के नाग की ओर से जारी सूचना के अनुसार वैसे विद्यार्थी भी स्पॉट राउंड के तहत नामांकन ले सकते हैं जो आवेदन नहीं कर पाए थे। इन टीचरों को नहीं मिलेगा पुरानी पेंशन योजना का लाभ। पटना हाईकोर्ट के जस्टिस पीबी बजंत्री और जस्टिस अरुण कुमार झा की खंडपीठ के द्वारा चौंतीस हजार पाँच सौ शिक्षकों को पुराना पेंशन योजना का लाभ देने के मामले को लेकर नंदकिशोर ओझा की ओर से दायर अर्जी पर सुनवाई की गई। बता दें कि इस दौरान कोर्ट के द्वारा इस योजना का लाभ देने से साफ इनकार कर दिया गया और कहा गया कि कोई राहत नहीं दिया जाएगा। दरअसल 8 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे को BPSC की ओर से पच्चीस हजार सहायक शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया में पीटी और मुख्य परीक्षा के बाद कुल उन्नीस हजार दो सौ बहत्तर सफल उम्मीदवारों का चयन किया गया, जिसमें से सत्रह हजार दो सौ इक्यासी सफल उम्मीदवार अप्रशिक्षित अभ्यर्थी थे। ऐसे में इसके खिलाफ प्रशिक्षित शिक्षकों के द्वारा हाईकोर्ट को चुनौती देते हुए कहा गया कि प्रशिक्षित शिक्षक होने के बावजूद अप्रशिक्षित अभ्यर्थी को क्यों लिया गया। बता दें कि यह मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर शिक्षकों की बहाली के लिए विशेष नियुक्ति नियमावली बनाकर बहाली प्रक्रिया शुरू की गई। बिहार विशेष प्रारंभिक शिक्षक नियुक्ति नियमावली 2010 के तहत बहाल चौंतीस हजार पाँच सौ शिक्षकों को पुराना पेंशन योजना का लाभ के लिए कोर्ट में केस दायर किया गया था, जिसे देने से इनकार कर दिया गया। तीन दशमलव नौ किलोमीटर फोर लेन हाईवे निर्माण के लिए एजेंसी तय। पटना बाईपास से 127 किलोमीटर लंबाई वाले पटना बोधगया एनएच को जोड़ने वाले सरिस्ताबाद से नत्थूपुर तक छियानवे दशमलव सात सात करोड़ रुपए की लागत से तीन दशमलव नौ किलोमीटर फोर लेन हाईवे निर्माण को लेकर एनएचएआई की ओर से एचएसईए बीआरएस एजेंसी का चयन किया गया है। बता दें कि इस फोर लेन हाईवे के निर्माण को लेकर जमीन अधिग्रहण के आवाजन में मुआवजा भुगतान पर करीब 600 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। ऐसे में इस हाईवे के निर्माण पर होने वाला खर्च करीब 700 करोड़ रुपए है। बता दें कि निर्माण कार्य जनवरी से शुरू होने की संभावना है। मालूम हो कि सरिस्ताबाद 70 फीट रोड से 300 मीटर पश्चिम की तरफ पटना बाईपास से यह सड़क निकलेगी, जो नत्थूपुर नारायण चक में बन रहे नत्थूपुर हाईवे जंक्शन तक जाएगी। मधुबनी से दिखी हिमालय पर्वत श्रृंखला।
पिछले कुछ दिनों से बिहार के कई जिलों में बारिश हो रही है। वहीं आज भी मौसम विभाग के द्वारा राज्य के कई जिलों में हल्की बारिश होने की संभावना जताई गई है। बता दें कि इसी कड़ी में मधुबनी में मौसम साफ होने की वजह से वहां के लोगों को हिमालय की श्रृंखला दिख रही है। दरअसल बेनीपट्टी मधुबनी स्टेट हाईवे बावन के संसारी पोखर के पास सड़क से लोगों को हिमालयी श्रृंखला नजर आ रहा। इसमें एवरेस्ट पर्वत साफ साफ नजर आ रहा है, जिसको देखते ही लोग उसे अपने कैमरे में कैद करने लगे। मालूम हो कि सिर्फ बेनीपट्टी मुख्यालय बल्कि आसपास के बेहटा, सरिसब, उच्चैठ, बड़ही, समदा, गम्हरिया सहित कई गांवों के लोगों के द्वारा हिमालयी श्रृंखला देखी गई है। जाने क्या है बिहार लोक शिकायत निवारण अधिकार अधिनियम। राज्य में बिहार लोक शिकायत निवारण अधिकार अधिनियम लागू है, जिसकी जानकारी सबको होनी चाहिए। इस कानून के तहत लोगों की शिकायतों का समय सीमा के अंदर निपटारा किया जा रहा है। बता दें कि कोई भी आम नागरिक या नागरिक का समूह के द्वारा परिवाद अनुमंडलीय अथवा जिला लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी के कार्यालय स्थित काउंटर या एकीकृत शिकायत प्राप्ति केंद्र पर परिवाद दायर किया जा सकता है। वहीं परिवाद जिन विषयों पर दायर किया जा सकता है उसमें राज्य सरकार द्वारा राज्य में चलाई जा रही किसी योजना, कार्यक्रम या सेवा के संबंध में कोई फायदा या अनुतोष मांगने के लिए या विफलता या विलंब के संबंध में किसी लोक प्राधिकार के कृत्यकरण में विफलता से या उसके द्वारा राज्य में प्रवृत्त किसी विधि, नीति, सेवा, कार्यक्रम या योजना के उल्लंघन से उद्भूत किसी मामले के संबंध में किया जा सकता है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छह दो आठ चार पर कॉल करें या website H T T P S colon slash slash Lok Shikayat dot Bihar dot G O V dot in पर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। BPSC सड़सठवीं परीक्षा का इस दिन होगा इंटरव्यू। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा ली गई BPSC सड़सठवीं का मुख्य परीक्षा पास कर चुके हैं और अब इंटरव्यू आयोजित होने की तारीख का इंतजार कर रहे हैं, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इसको लेकर बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से एक अहम नोटिस जारी कर दी यह जानकारी दी गई है कि सड़सठवीं संयुक्त मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा के सफल उम्मीदवारों का इंटरव्यू नौ अक्टूबर दो हजार तेईस से शुरू होने वाला है, जो कि बीस अक्टूबर दो हजार तेईस तक चलेगा। ऐसे में जो अभ्यर्थी इस इंटरव्यू में शामिल होने वाले हैं वो आयोग की वेबसाइट पर अपलोड किए गए प्रमाण पत्र कागजात को अपने डैशबोर्ड से लॉगिन कर डाउनलोड कर ले। इस पर आयोग का वाटर मार्क अंकित होगा और इसी डॉक्यूमेंट को लेकर उम्मीदवार इंटरव्यू में पहुंचे। विश्व कप 2023 से पहले शुभमन गिल को हुआ डेंगू। 5 अक्टूबर से विश्व कप 2023 की शुरुआत हो चुकी है। वहीं भारत अपना पहला मैच 8 अक्टूबर को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलने वाला है। लेकिन इसी बीच भारतीय टीम को एक बड़ा झटका लग गया है। दरअसल टीम के ओपनर शुभमन गिल डेंगू बुखार से जूझ रहे हैं। ऐसे में अभी तक यह तय नहीं है कि 8 अक्टूबर को खेले जाने वाले मैच में वे खेल पाएंगे या नहीं। वहीं यह अनुमान लगाया जा रहा है कि अगर शुभमन गिल पूरी तरह से फिट नहीं होते हैं तो उनकी जगह ईशान किशन पारी का आगाज कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज डेंगू के लिए कराया गया उनका टेस्ट पॉजिटिव पाया गया है। ऐसे में आमतौर पर डेंगू से रिकवर होने में लगभग सात से दस दिन तक लग जाते हैं। हालांकि यह रिकवरी रेट मरीजों के शारीरिक क्षमता पर भी कई बार निर्भर करता है।
जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव आठ शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल चौरानवे दशमलव पाँच छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच सात रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव दो छह रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ चार रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव पाँच सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव दो एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल बिरानवे दशमलव दो तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोहन ओझा, उमेश ऋषिदेव, गौरव तिलकई, गोनर शर्मा, राजकिशोर, मोहम्मद फहीम, रंगीला भान प्रकाश, महेश कुमार, जैकी कुमार कुशवाहा, सियालाल कामत, गोलू यादव तिलकई, अमित यादव, अनवर करीम खान, उपेंद्र कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, राज्य सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं का आपके क्षेत्र में क्या स्थिति है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।